दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं patanjali arjunarishth का, और इसके बारे में पूरी जानकारी आपको मिलेगी, जैसे कि इसके क्या फायदे हैं, इसको लेने का सही तरीका क्या है, इसके रिजल्ट, कौन-कौन इसे इस्तेमाल कर सकता है, साइड इफेक्ट, सारी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। तो इसीलिए इस वीडियो के लास्ट तक आप बने रहिए। और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए फिर इसके रिव्यू की शुरुआत इसके प्राइस और पैकिंग के साथ करते हैं। दोस्तों इसका प्राइस पिछहत्तर रुपए है, जो आपको 450 एम एल के प्लास्टिक की पैकिंग में मिलता है और इसे आप किसी भी पतंजलि स्टोर से खरीद सकते हैं या फिर मेरे द्वारा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई ऑनलाइन लिंक से भी आप इसे परचेज कर सकते हैं। देखिए arjunarishth किसी भी प्रकार के दिल के रोग से पीड़ित लोगों के लिए काफी ज्यादा फायदेमंद है, यानी arjunarishth हृदय से संबंधित रोगों के लिए काफी ज्यादा फायदेमंद औषधि है। देखिए arjunarishth हृदय की मसल्स यानी मांसपेशियों को मजबूत बनाता है, जिससे कि हृदय सारे शरीर में ब्लड यानी खून पहुंचाने के अपने कार्य को सही तरीके से कर सके। दोस्तों देखिए arjunarishth हृदय से संबंधित रोग या विकार जैसे कि सीने में दर्द, हृदय की कमजोरी, दिल में ब्लॉकेज होना, हृदय का तेज धड़कना, फेफड़ों की कमजोरी, थकान, हाई ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल की समस्या और दिल के ज्यादा धड़कने की वजह से ज्यादा पसीना आना, मुंह का सूखना, घबराहट, बेचैनी, नींद की कमी, इन सब प्रॉब्लम्स में arjunarishth काफी ज्यादा फायदेमंद मेडिसिन है। आप इसका इस्तेमाल करके इसके भरपूर फायदे हैं वो ले सकते हैं। यानी ओवरऑल बात करूं arjunarishth की तो आप इसे हार्ट का टॉनिक भी कह सकते हैं। अगर आपको हार्ट से रिलेटेड कोई भी बीमारी है तो आप इसे बिल्कुल ले सकते हैं। दोस्तों देखिए जैसा कि इसका नाम है arjunarishth, और आप इसके नाम से ही समझ ही चुके होंगे कि इसका जो मुख्य इंग्रेडिएंट्स है वो है अर्जुन। लेकिन अर्जुन के अलावा भी इसमें काफी महत्वपूर्ण इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं, जिसमें शामिल है मुनक्का, महुआ, धाई फूल, गुड़, जल। इन सब बेहतरीन जड़ी बूटियों से मिलाकर इसे बनाया गया है, जो आपके लिए काफी ज्यादा फायदेमंद होते हैं। और इन सब इंग्रेडिएंट्स को आप वीडियो के स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। तो चलिए फिर अब बात करते हैं how to use की, यानी आपको इसे कैसे लेना होता है। तो देखिए आप इसे 15 से 30 एम एल बराबर मात्रा में पानी मिलाकर खाना खाने के बाद आपको दिन में 2 बार तक इसे लेना है।
यानी आप इसे खाना खाने के आधे घंटे बाद कुछ इस प्रकार भी ले सकते हैं। देखिए, इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, लेकिन जिनकी उम्र 18 साल से कम है वे इसे लेने से पहले डॉक्टर से जरूर सलाह लें। और इसके अलावा जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं वे भी इसे ना लें, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान अननेसेसरी कोई भी मेडिसिन लेना है वो सही नहीं होता, तो इसीलिए इस बारे में पहले डॉक्टर से जरूर सलाह लें। दोस्तों, अगर बात करें इसके साइड इफेक्ट की तो देखिए इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन जो डायबिटीज के पेशेंट हैं वे इसे लेने से पहले डॉक्टर से जरूर सलाह लें। दोस्तों देखिए, अगर आप arjunarishth ले रहे हैं तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। आपको अपने खान पान पर भी विशेष ध्यान देना होगा। कार्बोहाइड्रेट युक्त भोजन का सेवन करें। इसके अलावा हरी सब्जियां जैसे पालक, गोभी आदि इन सब का सेवन करें। इसके अलावा पिस्ता, बादाम, अखरोट आदि इन सब का सेवन करें और रोज एक्सरसाइज जरूर करें। देखिए, मिर्च मसालेदार व तली भुनी चीजें, उड़द, राजमा, कॉफी, चाय व कोल्ड ड्रिंक्स ना पिएं। बीड़ी, सिगरेट, शराब ना पिएं और दिन में ज्यादा ना सोएं। देखिए, इन सब चीजों का आपको ध्यान रखना है। तो आशा करता हूं कि आपको काफी कुछ समझ में आया होगा। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन आपके मन में चल रहा हो इस arjunarishth को लेकर तो आप मुझे कमेंट्स के द्वारा पूछ सकते हैं। देखिए, अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। My name is Jitesh and thank you so much for watching.